बच्चों, दो नल ए और बी एक टंकी को क्रमशः पंद्रह और बीस घंटे में भरते हैं, जबकि एक तीसरा नल सी पच्चीस घंटे में खाली कर देता है। ठीक है, अब क्या है, प्रारंभ में तीनों नल खोल दिए जाते हैं, दस घंटे बाद सी को बंद कर दिया जाता है, तो टंकी कितने समय में भर जाएगी, यही लिखा हुआ है, ऑप्शन नीचे दिए हुए हैं। अब आप ये समझो कि दस घंटे तो तीनों एक साथ चले, तो सबसे पहले आप दस घंटे का हिसाब निकालेंगे कि तीनों एक साथ चले दस घंटे तो कितना टंकी भरी। ठीक है बच्चों, तो तीनों को निकालने के लिए क्या करेंगे हम, भाई तीनों का अगर दस घंटे दस से गुणा करनी पड़ेगी, जो टंकियां भर रही हैं वो क्या है, वो हैं पंद्रह और बीस घंटे, यानी कि एक बटा पंद्रह प्लस एक बटा बीस, और खाली करने वाली टंकी माइनस में आएगी, ये सबको पता है बेटा, पच्चीस घंटे में खाली कर रही है, तो वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, इसको आप सॉल्व करोगे। ठीक है, फटाफट इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा ट्वेंटी थ्री अपॉन थर्टी। ठीक है, अब आपका ये पता है कि ये दस घंटे में इतना भर रहा है, लेकिन पूरा तो नहीं भरा इसने, तो अब कितना भाग खाली रह गया बेटा, पूरी टंकी को कितना मानोगे, एक ही तो मानते हैं, फुल जो भी होता है उसको हम एक मानते हैं, तो one minus twenty three upon thirty अगर आप करोगे तो इस कितनी टंकी खाली रह जाती है, सात बटा तीस। आई होप समझ में आ रहा है आपको। अब आप क्या करोगे, seven upon thirty you have, अब आपको ये निकालना है सात बटे तीस भाग को भरने में लगा समय, सात बटे तीस भाग को भरने में लगा समय आपको ज्ञात करना है। तो सात बटे तीस भाग को भरने में लगा समय ये हमें ज्ञात करना पड़ेगा कि सिर्फ दोनों टंकियां कितने टाइम में भरती हैं। तो इसका निकालने का तरीका आपको पता ही होगा, शॉर्ट फॉर्म कैसे होता है, पंद्रह गुणा बीस बटा इन दोनों का प्लस कर देंगे, पंद्रह और बीस कितने हो जाएंगे, थर्टी फाइव। ठीक है, तो फिफ्टीन फाइव थ्री से फिफ्टीन सेवन ज़ा, तो कितना जाएगा बेटा, साठ बटे सात, मतलब कि सेवन अपॉन सिक्सटी, ये तो टोटल आ जाता है, यहाँ पे एक का हमें निकालना है तो हम सात बटे सात लेंगे। अब आपको पता करना है सात बटे तीस भाग को भरने में कितना समय लेंगे, तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटी अपॉन सेवन, सेवन से सेवन कट गया, थर्टी से कट गया टू। अब दस घंटे पहले ले रहा था वो, आपको पता है वो कितने ले रहा था पहले, दस घंटे, और अब कितना आया आपका दो, तो प्लस दो बराबर कितना आ जाएगा बेटा, बारह घंटे। ये आपका उत्तर निकल के आ जाएगा। बहुत ही आसानी से आप इन सवालों को कर सकते हैं। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। इसको मैं दो पार्ट में इसलिए बना रहा हूं बच्चों क्योंकि सवाल समझाने में थोड़ा टाइम लगता है और लंबी वीडियो आप लोग देखना पसंद नहीं करते हो, तो सेकंड पार्ट में अगला सवाल बताऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद।